हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, बाजार का दिग्गज स्टॉक जिसका नाम है इन्फोसिस, ठीक है, जिस जो हर कोई पोर्टफोलियो में रखना चाहता है, हर कोई इन्वेस्टर उसको पोर्टफोलियो में रखना चाहता है। अब उसमें इतनी बड़ी गिरावट क्यों हो रही है, क्या रीज़न सामने निकल के आ रहा है, ये हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं और कुछ टेक्निकल एनालिसिस भी हम करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो चलिए चलते हैं और उस न्यूज़ को कवर करते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो इन्फोसिस, इन्फोसिस में आज भी दो परसेंट की भारी भरकम गिरावट देखने को मिली और स्टॉक ने दोस्तों इंपॉर्टेंट जो सोलह सौ रुपये का लेवल था वो ब्रेक कर दिया है। ये बिल्कुल भी अच्छे सिग्नल नहीं है एक बड़ी सी कंपनी के तरफ से। लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हो साढ़े तीन परसेंट की गिरावट हो चुकी है, एक महीने में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा गिरावट हो चुकी है। पोर्टफोलियो का सबसे ज़्यादा नीचे यही लेके जा रहा है। छः महीने की मैं बात करता हूँ, छः महीने में भी सात परसेंट की गिरावट दिख रही है। एक साल की अगर मैं बात करता हूं तो एक साल में अच्छी खासी उन्नीस परसेंट की तेजी है और ये तेजी को हम यहां पर लगाते हैं तो पैंतालीस परसेंट की थी, यहां पर लगाते हैं तो दोस्तों लगभग बयालीस परसेंट की थी, लेकिन आप मात्र उन्नीस परसेंट की बची हुई है। बाकी तो ओवरऑल का आपको परफॉर्मेंस पता ही है कि कितना शानदार है, इन्फोसिस का बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये रीज़न क्या देखने को मिल रहा है, तो देखिए रीज़न कुछ ऐसा सामने आ रहा है कि जो एट्रिक्शन रेट है, ठीक है, वो जो इन्फोसिस ने शो किया था कि वो बढ़ के आया है कितना, लगभग अट्ठाईस परसेंट के आसपास का, ठीक है। और टीसीएस का अगर देखें तो वो सत्रह परसेंट के आसपास का था। कल एचसीएल टेक ने भी अपने नंबर शो किए, उसका बाईस परसेंट के आसपास देखने को मिला। वहीं माइंडट्री, एलटीटीएस, एलटीआई, इनका दोस्तों चौबीस पच्चीस, चौबीस पच्चीस के समथिंग देखने को मिला। तो जो एट्रिक्शन रेट रहता है दोस्तों वो अगर बढ़ रहा है तो वो बिल्कुल भी सही नहीं रहता है। अभी एट्रिशन रेट क्या होता है कि एम्प्लॉय, एम्प्लॉय की गिनती होती है। जैसे मान लीजिए सौ एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, ठीक है, तो आपका एट्रिक्शन रेट क्या है, मतलब अगर अट्ठाईस परसेंट है तो मतलब आपके अट्ठाईस एम्प्लॉय नौकरी छोड़ के चले गए सौ में से, तो ये सही नहीं है। तो इसी कारण इन्फोसिस ने एक रूल लाया, ठीक है, कि आपको पूरा एक साल का टाइम फ्रेम, अगर आपने इन्फोसिस को ज्वाइन किया है, ठीक है, हमने आपका सिलेक्शन किया है, ठीक है, या आप खुद हमारे पास चल के आए हो, वो कोई सी भी पॉलिसी हो, ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको दोस्तों एक साल तक पूरा हमारे यहाँ नौकरी करना है, ठीक है, हमारे यहाँ जॉब करना है। हम जो भी पैकेज देंगे उसके हिसाब से, ठीक है, आपको करना है। अगर आप बीच में ही क्विक करके जाते हो, नौकरी छोड़ के जाते हो, तो हमारी जितनी भी कॉम्पिटिटर है, ठीक है, मार्केट में इन्फोसिस को कंपटीशन देने वाली कंपनी है, आपको उनके पास नौकरी नहीं मिलेगी, हम आपको बैन कर देंगे, ठीक है। तो ये रहेगा रूल। तो इसके कारण क्या हुआ, इन्फोसिस के ऊपर काफ़ी जगह से केसेस भी आए, ठीक है, क्योंकि दोस्तों मान लीजिए किसी व्यक्ति को एक दो तीन महीने के बाद अगर नहीं समझ में आ रही है इन्फोसिस, वहाँ का माहौल अच्छा नहीं लग रहा है, तो वो छोड़ने की सोचता है। अब आपको पता है कि दोस्तों इन एम्प्लॉय को रखने के लिए कितना सारा पैसा खर्च करती है आईटी कंपनियाँ, ठीक है, उनके रहने खाने का भी खर्च देती है, ठीक है, घूमने फिरने का भी देता है, मतलब इंसान का जो पैसा सैलरी बेसिस पे मिलता है वो पूरा उसके जेब में जाता है, बाकी का खर्चा पूरा जो रहता है वो आईटी कंपनियाँ उठाती है। ये भी पोस्ट रहती है दोस्तों, और बहुत सारे एम्प्लॉय की बहुत सारी सैलरी भी रहती है, जिसके कारण दोस्तों क्या हुआ कि उनका जो प्रॉफिट मार्जिन है, ठीक है, वो खर्चे में ज़्यादा चले गया, तो उनका जो खर्चा है वो बढ़ते हमें देखने को मिला है, जिसके कारण दोस्तों इन्फोसिस का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो हमें बेकार देखने को मिला, जिसके कारण दोस्तों इन्फोसिस में प्रेशर बढ़ते जा रहा है, ठीक है। तो बहुत सारी नेगेटिव पॉइंट अभी इन्फोसिस के ऊपर घूम रहा है, तो मैं आपको यही बोलूँगा कि दोस्तों इसको एक अपॉर्चुनिटी समझ के चलिए, आप लोगों को डरना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। चलिए कुछ टेक्निकल रीज़न देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इन्फोसिस का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। मैं यहाँ पर डेली कैंडल आप लोगों के सामने लगा लेता हूँ। तो डेली कैंडल पर आप देख सकते हो कि कुछ हमें अलग ही परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है इन्फोसिस के तरफ से, जो हम बिल्कुल नहीं चाहते थे, अभी तो वो हमें हाल फिलहाल में देखने को मिल रहा है। अब देखिए इन्फोसिस का सबसे इंपॉर्टेंट लेवल हमें देखने को मिल रहा था सत्रह सौ रुपये का, ठीक है, जो काफ़ी दिनों से वो होल्ड करके जा रहा था। आप देख सकते हो ऊपर नीचे ऊपर नीचे और ऊपर चले गया, फिर नीचे आया तो आज भी काफ़ी गिरावट मतलब देखने को मिली, आप देख सकते हो। और लास्ट कुछ दिनों से काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। क्यों? क्योंकि इन्फोसिस का जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल बना हुआ था कब से कब तक दोस्तों, अप्रैल से अभी तक, देखिए अब अगस्त, सॉरी अगस्त से लेके अभी तक ये वाला लेवल अगर आप देखेंगे तो देखिए इस लेवल पे कितना ट्रेडिंग किया, ठीक है। तो जैसे ही वो सत्रह सौ रुपये का लेवल ब्रेक किया, उसने सोलह सौ रुपये का लेवल भी ब्रेक किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हो सोलह सौ रुपये का लेवल भी क्यों इसके लिए इंपॉर्टेंट था, देखिए सोलह सौ रुपये के लेवल पे भी काफ़ी दिन ट्रेडिंग किया, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ब्रेकआउट दिया। अब एक दिन का एक कैंडल है, ठीक है, पूरे एक दिन का, तो आप देख सकते हो कि कितने दिन यहाँ पर वो सोलह सौ रुपये के लेवल के आसपास ट्रेड किया, फिर ब्रेकआउट देखिए सत्रह सौ रुपये के लेवल के आसपास ट्रेडिंग किया, कब से कब तक, अगस्त से अभी तक। अब दोस्तों वो सोलह सौ रुपये का लेवल भी ब्रेक करके यहाँ पर आ चुका है। तो ये प्रेशर कहाँ तक रहेगा, नीचे अभी कहीं सपोर्ट नहीं दिख रहा है, वो सपोर्ट दिख रहा है दोस्तों जो चौदह सौ रुपये से लेके तेरह सौ रुपये के लेवल के बीच में दिख रहा है, क्योंकि उसके बाद जो कंसोलिडेटेड एरिया है आप देख सकते हो तेरह सौ रुपये का और चौदह सौ रुपये का लेवल है, जहां पर भी दोस्तों फरवरी से लेके जून तक, ये कब की बात हो रही है, ये 2021 की बात हो रही है, ठीक है, वहां पर ट्रेडिंग किया। तो ये दोस्तों जो इंपॉर्टेंट लेवल थे नीचे के साइड में वो पूरा ब्रेक करके इन्फोसिस क्या कर रहा है, अभी घूम रहा है, ठीक है। तो इन्फोसिस में रिकवरी का, काफ़ी जल्दी आना चाहिए तभी सही रहेगा, नहीं तो दोस्तों जो ट्रेडर्स रहेंगे जो इन्फोसिस पे डेली बेसिस पे सेलिंग प्रेशर डालेंगे वो बिल्कुल भी इन्फोसिस के तरफ से सही नहीं रहेगा, ठीक है।
तो ऊपर के लेवल तो अभी इंफोसिस के लिए अठारह सौ रुपये का ही कंफर्टेबल जोन है कि अठारह सौ रुपये का लेवल अगर ब्रेक करता है तो वो ऊपर जा सकता है, ठीक है। और दोस्तों नीचे और अगर जाता है तो वो तेरह चौदह सौ रुपये के आसपास जाके ही रुकेगा, क्योंकि उसने इंपॉर्टेंट जितने भी लेवल थे सत्रह सौ सोलह सौ वो पूरा ब्रेक कर दिया है, ठीक है। तो ये है इन्फोसिस के ऊपर पूरा न्यूज़ जो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।